Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में Exercise 5.3 हम स्टार्ट कर रहे हैं। और इससे जो पिछला वीडियो था इसमें हमने Exercise 5.3 का इंट्रोडक्शन देखा था, तो पिछला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, इसकी लिंक ऊपर आपको मिल जाएगी। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे जैसे हमारे चैप्टर कंप्लीट होते जा रहे हैं सभी की playlist की लिंक मैं मेंशन करते जा रही हूँ, तो वहाँ से आप आसानी के साथ कोई भी चैप्टर देख सकते हैं। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं और Exercise 5.3 में हमको बोला जा रहा है find d y by d x in the following, यानी कि जो Exercise 5.3 है उसमें टोटल 15 क्वेश्चन है हमारे और सभी में हमको d y by d x find करना है, मतलब x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव फाइंड करना है। तो अभी हम ले रहे हैं सबसे पहले Question number 1, two x plus three y equal to sine x. Question number 1 है हमारा two x plus three y equal to sine x, ठीक है। तो इसका हमको फाइंड करना है dy by d x, मतलब x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव फाइंड करना है, ठीक है। तो हमने एग्जाम्पल किए थे पिछली क्लास में इंट्रोडक्शन में, तो बिल्कुल वैसे ही करना है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर आपकी चॉइस है, चाहें तो x को अलग कर लीजिए एक तरफ, y को अलग कर लीजिए एक तरफ, और चाहे तो ऐसे ही कर लीजिए, तो ऐसे ही हम कर रहे हैं, ठीक है। तो हमको क्या करना है, dy by d x find करना है x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव। तो आपको यहाँ पर क्या लिखना है, differentiating with respect to x both side, clear, ठीक है। तो d upon d x of two x, बीच में प्लस है लगा दीजिए, d upon d x of three y, अब बीच में इक्वल है लगा दीजिए d upon d x of sine x. तो ये पहली स्टेप समझ में आई गई होगी आपको। तो स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चन रहेंगे जिनमें बिल्कुल छोटी छोटी चीज़ें बताते चलूंगी, फिर आगे जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ते जाएंगे सारी बेसिक चीज़ें आपको समझ में आ ही जाएंगी, तो हम उनको फटाफट से कर लेंगे, ठीक है। चलिए, सो यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर डेरिवेटिव लगाया, बीच में प्लस, यहाँ पर डेरिवेटिव लगाया, बीच में इक्वल, यहाँ पर डेरिवेटिव लगाया। अब, अब यहाँ पर ये टू कॉन्स्टेंट है, यहाँ पर लिख दिया डेरिवेटिव ऑफ एक्स, ठीक है। जब हमने, जब डेरिवेटिव स्टार्ट किया था तभी मैंने आपको समझाया था कि ये टू कांस्टेंट है, इसको अलग कर लीजिए, x का डेरिवेटिव करेंगे x के रिस्पेक्ट में, तो हालांकि इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी 1। चलिए अब यहाँ पर ये 3 अलग कर लिया, derivative of y equal to sine x का डेरिवेटिव क्या होता है, फॉर्मूला हम पढ़ चुके हैं कॉस एक्स, और फिर x का भी डेरिवेटिव हम फाइंड करते हैं तो d upon d x of x, तो हालांकि ये तो 1 ही हो जाता है, तो कई बार इसको हम शो नहीं करते हैं, ठीक है, लेकिन ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, इसलिए मैं आपको बताते चल रही हूँ। आगे के जो क्वेश्चन रहेंगे तो उसमें मैं आपको नहीं बताऊंगी, क्योंकि अगर x रहा तो x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में तो 1 ही हो जाता है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में 1, तो ये हो जाएगा 2 प्लस 3, और ये तो dy by d x ही रहेगा।
equal to cos x. हमको फाइंड क्या करना है, d y by d x, तो इसी को इस तरफ रखेंगे, बाकी सब उस तरफ चले जाएगा। तो सबसे पहले three d y by d x, ये प्लस का टू उस तरफ जाके माइनस का टू, तो ये हो गया कॉस एक्स माइनस टू। इसके बाद ये थ्री मल्टीप्लाई में डिवाइड में चले जाएगा, तो ये हो गया अपना d y by d x equal to cos x minus two upon three. तो लीजिए ये आ गया आपका d y by d x, यही फाइंड करना था। तो क्वेश्चन नंबर वन हो गया। यहीं कहीं क्वेश्चन नंबर टू भी कर ही लेते हैं। क्या है question number two, two x three y sine y, two x three y sine, अब यहाँ वाई आ गया तो ध्यान से करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो स्टेप मैंने बताई है ना बिल्कुल वैसे वैसे करते चलिए, गलती के कोई चांसेस है ही नहीं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर डेरिवेटिव लगाएँगे, तो अब यहाँ पर डायरेक्ट लगा रही हूँ मैं, टू कांस्टेंट अलग कर लिया, d upon d x of x plus three constant अलग कर लिया, d upon d x of y, ठीक है, इक्वल लगाया, फिर d upon d x of sine y, clear. अब x का x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव वन, तो ये पूरी वैल्यू वन, टू वन जार टू प्लस थ्री, y का x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव तो ऐसे ही लिखा रहेगा, यहाँ पर dx से dx कैंसिल होकर वन हो जाता है, इसीलिए अब यहाँ पे थोड़ी कैंसिल हो सकता है, इक्वल टू। अब ध्यान दें साइन y का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, कॉस वाई, और फिर इसका भी तो डेरिवेटिव फाइंड करेंगे, यहाँ पर भी किया था हमने, साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स, फिर एक्स का भी डेरिवेटिव फाइंड किया था, तो ये तो हो जाता है वन, बट ये थोड़ी होगा, d upon d x of y. तो ये जो चीज़ है ना, ये छोटी सी चीज़ है, ये x के रिस्पेक्ट में करते हैं x का तब तो वन हो जाती है, लेकिन हम y का कर रहे हैं x के रिस्पेक्ट में तब ये वन थोड़ी ना होगा, तो ये तो dy by D x अलग चीज़ है, ठीक है। इसीलिए इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको, है ना, कि साइन y का किया फिर y का भी करेंगे, ठीक। चलो तो अब ये भी dy by D x है, ये भी dy by D x है, इनको एक तरफ कर लेते हैं हम। तो देखिए two plus three d y upon d x, ये है cos y d y upon d x, plus का इस तरफ आके माइनस का, तो minus cos y d y upon d x, उस तरफ क्या बचा सिर्फ जीरो। अब ये प्लस का टू उस तरफ जाके हो जाएगा माइनस का टू, इन दोनों में से d y by d x common ले रहे हैं हम, तो हमने d y upon d x लिया कॉमन, यहाँ क्या बचा three minus cos y equal to, ये प्लस का टू उस तरफ जाके माइनस का टू। इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। प्लस का टू उस तरफ जाके माइनस का टू, इन दोनों में से d y by d x common लिया तो यहाँ थ्री बीच में माइनस कॉस वाई। अब d y by d x की वैल्यू चाहिए तो ये उस तरफ चले जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा अपना d y upon d x equal to minus two upon three minus cos y, ठीक है। तो चाहे तो इतना भी छोड़ सकते हैं, और एक चीज़ कर सकते हैं कि ये माइनस साइन जो है इसको आप हटा सकते हैं इन दोनों में से माइनस साइन कॉमन लेके, तो माइनस टू अपना एज इट इज, इन दोनों में से हमने माइनस साइन कॉमन लिया तो ये आ जाएगा कॉस वाई प्लस का हो जाएगा, थ्री माइनस का हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल, तो इसको मैं हटा ही देती हूँ, ठीक है।
तो ये हो गया अपना d y upon d x, खत्म। Two upon cos y minus three. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टू, ये हो गया question number one. Step by step करेंगे, गलती बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है। तो दो क्वेश्चन हमारे हो गए, अब हम देखेंगे next question. Next question, question number three, इसका भी हमको फाइंड करना है d y upon d x, मतलब कि एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव। चलिए करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लगाएँगे डेरिवेटिव और लिखना आपको है यहाँ पर differentiating both side with respect to x, ठीक है। चलिए करते हैं। तो सबसे पहले भाई d upon d x of a x plus d upon d x of b y square equal to d upon d x of cos y, clear. अब ए कांस्टेंट है, ये हो जाएगा d upon d x of x plus b constant है d upon d x of y square equal to. तो अब आगे जब हम क्वेश्चन करेंगे तो हमको दिख रहा है कि भाई एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, तो हम डायरेक्ट वहाँ पर क्या लिखने लगेंगे, वन। हमको पता तो चल ही गया है कि इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन, ठीक है। तो अभी स्टार्टिंग के क्वेश्चन है इसलिए हम छोटी छोटी चीज़ें कर रहे हैं, ठीक है, ताकि आपको दिमाग में बैठ जाए ये चीज़ें। चलिए अब यहाँ तो कॉस वाई का डेरिवेटिव फाइंड कर लेते हैं, तो कॉस वाई का क्या हो जाएगा, माइनस साइन वाई, और वाई का भी डेरिवेटिव फाइंड करना है तो d upon d x of y, clear हो गया। चलिए अब यहाँ पर हम करते हैं, तो ए हमारा कांस्टेंट है, एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव वन प्लस बी, अब यहाँ पर वाई स्क्वायर है, ध्यान दें वाई स्क्वायर है मतलब एक्स की डिग्री एन वाला फॉर्मूला लगेगा हमारा। तो ये फॉर्मूला क्या होता है, n x n minus one, फिर एक्स का भी डेरिवेटिव होता है d upon d x of x, लेकिन ये क्या हो जाता है वन, इसलिए लिखते नहीं है। लेकिन अब क्योंकि यहाँ वाई है इसलिए ध्यान देना, वी हमारा जो बी है वो एज इट इज है, वाई की डिग्री टू है, तो यहाँ पर एन क्या है टू, तो यहाँ पर टू यानी n x n minus one, और फिर वाई का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो d upon d x of y. समझ में आ गई बात, टू माइनस वन तो इसको तो लिखेंगे नहीं क्योंकि वन ही रहेगा, तो टू वाई, क्लियर, ठीक, इक्वल टू ये तो ऐसे ही रहेगा minus sine y d y upon d x, clear. ये फॉर्मूला हमारा लगा है यहाँ पर। अब इसके बाद ये भी d y upon d x है, ये भी d y upon d x है, ये माइनस का इस तरफ आके प्लस का, तो ये हो जाएगा two b y d y upon d x, ये two b y d y upon d x, ये इस तरफ आके प्लस का sine y d y upon d x, और ये प्लस का ए उस तरफ जाके ये हो जाएगा माइनस का ए, क्लियर। अब इन दोनों में से हम क्या कॉमन लेंगे, d y upon d x, तो हमने कॉमन लिया d y by d x, बचा क्या two b y plus sine y equal to minus का ए। हमको चाहिए d y upon d x की वैल्यू, ये उस तरफ जाएगा मल्टीप्लाई में डिवाइड में जाएगा, ठीक, तो ये हो जाएगा d y upon d x equal to minus a upon two b y plus sine y। अब यहाँ पर ये जो माइनस साइन है तो अब ये भी प्लस का, ये भी प्लस का है तो कोई मतलब नहीं है, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, तो ये तो हमने फॉर्मूला लगाया था। ठीक, तो ये हो गया आपका आंसर। ठीक, क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया कंप्लीट। चलिए अब करते हैं next question, question number four, वही d y upon d x find करना है हमको, मतलब एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव। तो चलिए करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम अलग अलग सभी जगह डेरिवेटिव लगा देंगे, d upon d x of x y plus, बीच में प्लस लगा दिया, d upon d x of y square equal to tan x में लगाएँगे d upon d x of x, oh sorry tan x plus d upon d x of y. समझ में आ गई बात सभी जगह, यहाँ पर भी डी अपॉन डी एक्स, यहाँ पर भी डी अपॉन डी एक्स, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। अब यहाँ पर अंदर ही अंदर कई सारी चीजें लगने वाली हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ पर देखें एक्स इंटू वाई, दो फंक्शन है यहाँ पर मल्टीप्लाई में है, दिख रहे हैं। यहाँ की बात तो हम करेंगे बाद में, पहले यहाँ पर देखें दो फंक्शन है एक्स इंटू वाई, मतलब दो फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन है, मतलब यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगेगा हमारा डेरिवेटिव का। ठीक है, तो प्रोडक्ट रूल क्या होता है, पहले एक का डेरिवेटिव फाइंड करो, दूसरा एज इट इज, बीच में प्लस, फिर दूसरे का डेरिवेटिव पहला एज इट इज। तो यहाँ पर सबसे पहले हम वही करेंगे, यहाँ क्या लगा रहे हैं हम, प्रोडक्ट रूल। ठीक है, तो सबसे पहले हम x का डेरिवेटिव फाइंड कर रहे हैं, तो d upon d x of x का डेरिवेटिव, y हमारा एज इट इज, बीच में प्लस, फिर x as it is d upon d x of y। समझ में आई बात? अभी सिर्फ इतने में हमने डेरिवेटिव फाइंड किया है। फर्स्ट का derivative, second as it is, plus first as it is, second का डेरिवेटिव। अब यहाँ पर करेंगे हम, अभी सिर्फ इतने का डेरिवेटिव फाइंड किया है हमने। ठीक, यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगाए क्योंकि दो फंक्शन थे x इंटू वाई। अब प्लस, अब हमको d upon d x of y square find करना है, तो अभी पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था x की डिग्री n का फॉर्मूला लगेगा, तो लगा देते हैं n x n minus one, two minus one one ही हो जाएगा, तो उसको लिखेंगे नहीं। फिर y का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो d upon d x of y, clear. बीच में इक्वल लगा लगा दीजिए, टेन एक्स का डेरिवेटिव होता है सेक स्क्वायर एक्स, और x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में करेंगे क्योंकि यहाँ क्या है x है, अगर यहाँ y होता तब हमको लिखना पड़ता, लेकिन x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में one plus d y upon d x as it is, clear. ठीक है, चलिए अब ये जो ब्रैकेट है इसको तो हम हटा देते हैं, इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं। देखो x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में वन, तो यहाँ क्या बचा सिर्फ y plus x into d y upon d x as it is plus ये हो जाएगा अपना two y d y upon d x equal to ये हो जाएगा sec square x plus d y upon d x. अब हमको क्या करना है, क्योंकि हमको d y upon d x find करने के लिए बोला गया है, तो जितने भी सारे टर्म है d y upon d x के उनको एक तरफ कर लेते हैं हम। तो ये दो टर्म है हमारे d y upon d x के, ये भी इस तरफ आ जाएगा, तो ये प्लस का है तो इस तरफ आके माइनस का। तो देखिए x D y upon d x plus two y d y upon d x और ये प्लस का इस तरफ आके माइनस का d y upon d x equals to उस तरफ है हमारा सेक स्क्वायर एक्स और ये प्लस का वाई उस तरफ जाके हो जाएगा माइनस का वाई। अब सभी जगह से d y upon d x common आ जाएगा तो हमने ले लिया d y upon d x common, यहाँ बचा एक्स प्लस यहाँ बचा टू वाई माइनस वन, यहाँ कुछ नहीं तो वन, यहाँ टू वाई, ठीक है, बस equal to sec square x minus y. अब d y upon d x चाहिए, ये मल्टीप्लाई में डिवाइड में चले जाएगा तो आ जाएगा आपका d y upon d x equal to sec square x minus y upon x plus two y minus one. लीजिए आ गया, ठीक। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर। तो हालाँकि ये क्वेश्चन है बहुत सिंपल, बस आपको, अ, जो डेरिवेटिव है वो फाइंड करते आना चाहिए बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ों का। जैसे कि अब यहाँ पर वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव कैसे फाइंड करना है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले तो y की डिग्री n का फॉर्मूला, मतलब x की डिग्री n का फॉर्मूला लगेगा n x n minus one, फिर y का भी हमको डेरिवेटिव फाइंड करना है, ठीक है। टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स, फिर ये जो x है इसका भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो x का x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव वन हो जाएगा तो लिखेंगे नहीं, फिर d y upon d x as it is. तो कई सारी छोटी छोटी चीज़ें जो है अगर वो आपको आती हैं, उनकी प्रैक्टिस अगर आप कर लेते हैं तो ये जो क्वेश्चन है ये कुछ भी नहीं है सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो अब हम करते हैं next question, question number five. So next question, question number five, ये भी बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है, कोई भी दिक्कत नहीं है, करें। चलिए देखो ये क्या एक्स स्क्वायर, तो इसका डेरिवेटिव कैसे फाइंड करेंगे। सबसे पहले तो d upon d x of x square plus d upon d x of x y plus d upon d x of y square equal to d upon d x of hundred, ठीक है। तो हालाँकि यहाँ पर आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, कैसे, एक्स की डिग्री एन का formula n x n minus one, यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लग जाएगा क्योंकि दो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में है। यहाँ पर वाई स्क्वायर के लिए n x n minus one का फॉर्मूला लगेगा और फिर वाई का भी डेरिवेटिव होगा, हंड्रेड कॉन्स्टेंट वैल्यू तो इसका जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो n x n minus one का फॉर्मूला तो n x two minus one, two minus one, one तो लिखेंगे नहीं, फिर एक्स का डेरिवेटिव फिर से फाइंड करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो वो वन हो जाएगा, तो लिखने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ एक्स इंटू वाई है, दो फंक्शन है, मतलब प्रोडक्ट रूल लगेगा। पहले हम क्या करेंगे, वाई को एज इट इज लिखेंगे, डेरिवेटिव ऑफ फाइंड करेंगे एक्स का, फिर बीच में प्लस एक्स को छोड़ेंगे, डेरिवेटिव फाइंड करेंगे वाई का। ये बात समझ में आई क्या? प्रोडक्ट रूल लगाया है हमने, ठीक है। पहले x का डेरिवेटिव फाइंड किया, y को छोड़ा, बीच में प्लस, फिर x को छोड़ा, y का डेरिवेटिव फाइंड किया, दैट्स इट, ठीक है। और ये ब्रैकेट में हटा रही हूँ, ठीक है। प्लस वाई स्क्वायर, यानी यहाँ पर भी x की डिग्री n का फॉर्मूला लगेगा, तो n x two minus one, n minus one, two minus one, one तो लिखेंगे नहीं। फिर y का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो d upon d x of y, तो x में हमने क्यों नहीं लिखा, क्योंकि d x upon d x one हो जाता है, लेकिन ये d y upon d x cancel होगा क्या, नहीं होगा, ठीक है। हंड्रेड है, कॉन्स्टेंट है, तो डेरिवेटिव हो जाएगा जीरो। चलिए अब क्या करना है हमको, ये तो हो गया अपना two x plus d x upon d x हो गया वन, तो ये बचा वाई। इन दोनों में से d y upon d x common आ रहा है तो कॉमन निकाल लीजिए, d y upon d x हमने कॉमन निकाल लिया, यहाँ बचा एक्स, यहाँ बचा two y equal to zero. अब यहाँ पर देखिए ये जो है ये दोनों हैं प्लस के, उस तरफ जाके ये दोनों हो जाएंगे माइनस के, ठीक है। तो d y upon d x अपना as it is, x plus two y अपना as it is equal to, हम क्या करते हैं दोनों को ब्रैकेट लगा के माइनस लगा देते हैं और इनको लिख देते हैं टू एक्स प्लस वाई, ठीक है। Minus two x minus y, दोनों में से माइनस साइन कॉमन निकाल लिया क्योंकि ये दोनों प्लस के हैं, उस तरफ जाके दोनों माइनस के हो जाएंगे, ठीक। अब ये मल्टीप्लाई में डिवाइड में चला जाएगा तो ये आ गया आपका d y by d x equal to minus two x plus y upon x plus two y. तो बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन था, कोई दिक्कत इसमें थी नहीं, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव। तो next question, question number six, इसमें भी वही d y upon d x find करना है, तो इसमें भी कुछ नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन है। चलिए करते हैं। तो सबसे पहले वही d upon d x of x cube plus d upon d x of x square y, तो देखो एक्स स्क्वायर इंटू वाई यानी यहाँ प्रोडक्ट रूल लगेगा, ठीक है, plus d upon d x of x y square, तो यहाँ पे भी प्रोडक्ट रूल लगेगा। तो क्वेश्चन को देख के ही हमको समझ में आ जाता है कुछ क्वेश्चन करने के बाद कि अब यहाँ पर क्या होने वाला है, ठीक है। Plus d upon d x of y cube plus equal to d upon d x of eighty one, तो यहाँ एटी वन दे दें, कुछ भी दे दें, कॉन्स्टेंट है तो डेरिवेटिव इसका जीरो ही होना है। चलो एक्स की डिग्री एन का फॉर्मूला लगेगा तो n x n minus one, three minus one तो कितना आ जाएगा टू, प्लस अब यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगेगा, दो फंक्शन है, एक्स स्क्वायर है और वाई है, तो मैं ब्रैकेट में कर रही हूँ उसको सिर्फ इतने को पहले, है ना। तो देखो पहले एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव फाइंड होगा, तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा टू एक्स, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा n x two minus one, n minus one, तो ये क्या हो जाएगा टू एक्स, ठीक है। चलो तो ये हो गया टू एक्स, वाई हमारा एज इट इज, बीच में प्लस लगेगा, फिर क्या करेंगे हम एक्स स्क्वायर को छोड़ेंगे और डेरिवेटिव फाइंड करेंगे वाई का, तो d upon d x of y, तो वाई तो हमारा एज इट इज ही लिखा जाएगा क्योंकि ये वाई है और हम किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं एक्स के रिस्पेक्ट में, ठीक। तो ये हो गया अपना इसका derivative two x y plus x square d y by d x, थोड़ा सही से लिख देते हैं इसको हम, ठीक है। तो अभी सिर्फ हमने इसका डेरिवेटिव फाइंड किया। अब d upon d x of x y square, तो इसका डेरिवेटिव फाइंड करेंगे, इसको भी ब्रैकेट में कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक्स का डेरिवेटिव फाइंड करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में, तो एक्स का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में हो गया वन, एक्स का derivative one, y square as it is, फिर बीच में लगेगा प्लस। समझ में आ रही बात? देखो x y square d upon d x find कर रहे हैं तो सबसे पहले तो x का डेरिवेटिव फाइंड करेंगे हम x के रिस्पेक्ट में, y square as it is plus x को छोड़ेंगे, डेरिवेटिव फाइंड करेंगे y square का, ठीक। तो ये चीज़ हम यहाँ कर रहे हैं। अब हमको ये चीज़ पता है कि x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में ये पूरी वैल्यू हो गई वन, तो y square बीच में plus x as it is. अब y square का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, two y, two minus one यानी वन, और y का भी डेरिवेटिव फाइंड करना ही होगा हमको, तो ये आ जाएगा d y by d x यानी two x y d y by d x. बात समझ में आई? ठीक। अब y cube का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, वही n x n minus one का फॉर्मूला, तो n x three minus one तो यहाँ आ जाएगा टू, और y का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो d upon d x of y equal to constant value का डेरिवेटिव जीरो, ठीक है। चलो तो अब हम क्या कर रहे हैं, ये जो ब्रैकेट्स हैं ये मैं हटा रही हूँ, आप चाहें तो पहले इसको कर लीजिएगा, फिर ब्रैकेट हटा के इसको अगली स्टेप में लिख लेना, ठीक है। तो मैं हटा रही हूँ क्योंकि सभी जगह प्लस ही है बीच में, ठीक। अब देखो अब हमको क्या करना है, ये d y by d x वाला टर्म है, ये d y by d x वाला टर्म है और ये d y by d x वाला टर्म है, इन सभी को अलग कर लेना है। तो हमने क्या किया, d y upon d x सभी जगह से कॉमन लिया, जो तीन जगह है यहाँ पर से ले लिया तो यहाँ बचा एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ से कॉमन ले लिया तो ये हो गया टू एक्स वाई, और वहाँ से कॉमन ले लिया तो ये हो गया three y square equal to, बाकी जो without d y by d x वाले हैं वो सभी उस तरफ चले जाएंगे। तो ये प्लस का है तो माइनस का जाएगा, ये प्लस का है तो माइनस का जाएगा, ये प्लस का है तो माइनस का जाएगा। तो हम क्या करते हैं, एक साथ माइनस लगा के हमने लिख दिया three x square plus two x y plus y square, ठीक। यही तीन थे, three x square, two x y, y square, तीनों प्लस के थे तो माइनस में गए। अब बस ये क्या है, मल्टीप्लाई में डिवाइड में चले जाएगा, तो लीजिए ये तो और ही आसान था। तो d y upon d x equal to minus three x square plus two x y plus y square upon क्या है, x square plus two x y plus three y square, खत्म। ये हो गया आपका answer d y upon d x. Question number six complete, ठीक है। तो बस चीज़ों का ध्यान रखना है कि यहाँ पर क्या है, एक फंक्शन एक्स स्क्वायर है, दूसरा वाई है, दोनों मल्टीप्लाई में है तो प्रोडक्ट रूल लगेगा। तो ये पूरा हमने सॉल्व किया इसको, फिर यहाँ पर भी प्रोडक्ट रूल लगा के ये इतना सॉल्व किया, ये हमारा ये रहा, इसका डेरिवेटिव ज़ीरो, ठीक। तो चलिए अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, चलिए इसको भी करते हैं। तो वही हमको डेरिवेटिव फाइंड करना है एक्स के रिस्पेक्ट में, तो d upon d x of sine, अब इस पे स्क्वायर है तो साइन वाई और इस पे स्क्वायर इस तरह से लगा देते हैं।
ठीक है, ताकि आपको आसानी के साथ ये चीज़ समझ में आ सके। प्लस ये तो ऐसे ही है, कॉस एक्स वाई कोई दिक्कत नहीं है, तो d upon d x of cos x y equal to d upon d x of k constant है, तो ये तो जीरो ही हो जाएगा। चलो अब यहाँ पर ध्यान दें, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि आपका एक्स है, एक्स की डिग्री एन का फॉर्मूला यहाँ पर लगेगा हमारा, है ना। चेन रूल यहाँ पर हम लगा रहे हैं, तो देखिए चेन रूल को लगाने के कई अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। तो हमने जब Exercise 5.2 की थी तब मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल में तरीके समझाए थे कि चेन रूल आप ऐसे भी लगा सकते हैं। फिर जब एक्सरसाइज कराई तब भी मैंने आपको दो तीन तरीके बता दिए, ठीक है। तो फिर वही है कि इसको अलग सपोज करो, उसको अलग सपोज करो और फिर करो, ठीक है। उससे बेटर यही है कि यहीं के यहीं हम कुछ चीज़ों को थोड़ा सा विजुअलाइज करके कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि साइन वाई की डिग्री है टू, तो एक्स की डिग्री एन का फॉर्मूला लग जाएगा यहाँ पर। इसको आप यही सपोज करके चलिए कि ये आपका एक्स है, तो एक्स की डिग्री एन, तो ये क्या हो जाएगा एन एक्स, और इस पे डिग्री में आएगा एन माइनस वन। एन कितना है two minus one, two minus one one, तो इसको लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फिर मैंने आपको क्या बताया था कि इसका भी हम डेरिवेटिव फाइंड करते हैं, तो d upon d x of sine y, ठीक, और फिर y का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे, तो वो हम बाद में करेंगे, पहले इसका करेंगे फिर y का करेंगे। समझ में आई बात। तो पहले साइन वाई की डिग्री टू था, तो two sine y two minus one, n x n minus one, two minus one one, इस पे इसलिए हमने डिग्री नहीं लगाई। फिर साइन वाई का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो d upon d x of sine y, ठीक है, फिर बाद में वाई का भी करेंगे, तो ये तो चेन रूल होता है, एक के बाद एक उसी के अंदर जो फंक्शन के अंदर फंक्शन होते हैं और हम डेरिवेटिव फाइंड करते हैं, ठीक है। तो अभी इतना कर लिया, plus d upon d x of cos x y. अब ध्यान दें, बहुत ध्यान से करना है इस क्वेश्चन को, है ना, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन अगर आप स्टार्टिंग में ध्यान से समझ लेंगे तो आगे जाके दिक्कत नहीं होनी। अब देखें यहाँ पर, यहाँ पर क्या है कॉस एक्स वाई, तो यहाँ एक्स भी है वाई भी है, ये थीटा है इसका पूरा कॉस थीटा। तो कॉस थीटा क्या होता है माइनस साइन थीटा, तो हमने लिखा माइनस साइन और इसका थीटा क्या है एक्स वाई। फिर मैंने आपको क्या बताया था कि ये जो वैल्यू होती है इसका भी डेरिवेटिव फाइंड करते हैं, तो हमने लिखा d upon d x of, हमने क्या लिखा एक्स वाई लिखा, समझ में आई बात, इक्वल टू जीरो आ जाएगा क्योंकि कांस्टेंट वैल्यू का डेरिवेटिव होता है जीरो, ठीक। अब आगे बढ़ें तो ये तो हो गया आपका टू साइन वाई। अब साइन वाई का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में हो जाएगा कॉस वाई, लेकिन वाई का भी तो डेरिवेटिव फाइंड करेंगे हम, तो d upon d x of y, ठीक। पहले साइन वाई की डिग्री टू था तो एक्स की डिग्री एन का फॉर्मूला लगाया, फिर साइन वाई का डेरिवेटिव फाइंड किया, फिर वाई का डेरिवेटिव, ठीक। अब प्लस माइनस ये हो जाएगा माइनस साइन एक्स वाई। अब ये क्या है d upon d x of x y, तो दो फंक्शन है यहाँ पर, एक्स अलग है वाई अलग है, दोनों मल्टीप्लिकेशन में, मतलब प्रोडक्ट रूल लगेगा यहाँ पर, तो लगा देते हैं। तो यहाँ पर अब ब्रैकेट लगाना है क्योंकि इसके मल्टीप्लाई में है जो भी चीज़ ये है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर अब ब्रैकेट लगाना है। ब्रैकेट लगाया हमने, सबसे पहले एक्स का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में one, y as it is, बीच में प्लस y का derivative x as it is, तो y का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा d upon d x of y equal to क्या है जीरो, ठीक। तो ये हो जाएगा टू। अब देखो यहाँ पे एक फॉर्मूला बन गया हमारा, two sine theta cos theta क्या होता है साइन टू, अब यहाँ थीटा क्या है वाई, ये फॉर्मूला है ना, two sine theta cos theta sine two theta, ठीक। तो यहाँ पर मैंने फॉर्मूला लगा दिया यहीं कहीं, और अपना d y upon d x as it is. अब ये माइनस साइन एक्स वाई जो है ये पूरे ब्रैकेट के मल्टीप्लाई में है और यहाँ दो टर्म है, तो साइन एक्स वाई का मल्टीप्लाई यहाँ पर भी होगा यहाँ पर भी होगा, तो कर देते हैं, और माइनस का भी है तो सभी जगह माइनस लग जाएगा। तो माइनस वाई का मल्टीप्लाई साइन एक्स वाई में, तो ये हो जाएगा वाई साइन एक्स वाई, फिर यहाँ minus x sine x y d y by d x, x sine x y d y by d x equal to zero, ठीक। हमको वैल्यू चाहिए d y by d x की, हमने देखा एक तो ये है d y by d x, एक ये है d y by d x, दोनों में से हम d y by d x common ले लेते हैं। तो हमने लिया d y upon d x common, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचा साइन टू वाई और यहाँ पर x sine x y minus का, तो minus x sine x y, ठीक। और ये जो है इसमें तो d y by d x है नहीं, इसलिए इसको उस तरफ ले जाएंगे, तो ये माइनस का उस तरफ जाके प्लस का y sine x y, clear. अब ये जो है ये इसके मल्टीप्लाई में डिवाइड में चला जाएगा, तो हमको d y by d x की वैल्यू मिल जाएगी। तो d y upon d x equal to y sine x y upon क्या है sine two y minus x sine x y. तो ये आ गया आपका d y by d x. तो यहाँ पर चेन रूल आपको अच्छे से आना चाहिए, फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए, दो फंक्शन है यहाँ पर मल्टीप्लाई में तो प्रोडक्ट रूल अप्लाई करते आना चाहिए। ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हम स्टार्टिंग से अभी पढ़ रहे हैं डेरिवेटिव्स में, वो आपको आना चाहिए। तो इस तरह के कई सारे क्वेश्चन आप बड़ी आसानी के साथ कर लेंगे, कोई दिक्कत के बिना, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ में आया, ये पूरा हमारा ये विजुअलाइज करके चलना है आपको कि ये क्या है, इसकी डिग्री टू है, तो किसी की भी डिग्री में कुछ भी है तो एक्स की डिग्री एन का फॉर्मूला वहां पर लगाना है हमको। तो ये समझ लीजिए आपका एक्स है, एक्स की डिग्री एन, तो एन एक्स और two minus one n minus one, तो टू माइनस वन वन तो नहीं लिखा। फिर साइन वाई का भी हमने डेरिवेटिव फाइंड किया, फिर आगे जाके हमने ये जो y था इसका भी डेरिवेटिव फाइंड किया, क्योंकि साइन वाई का डेरिवेटिव हो गया कॉस वाई, फिर y का भी हमने डेरिवेटिव फाइंड किया। X के केस में ये होता है कि x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में वन हो जाता है, इसलिए वो शो नहीं होता। इसके बाद फिर हमने इसका डेरिवेटिव फाइंड किया तो कॉस थीटा होता है माइनस साइन थीटा, लेकिन जो भी इसका थीटा रहेगा उसका भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो d upon d x of x y. फिर यहाँ पर दो फंक्शन थे हमारे, प्रोडक्ट रूल लगा दिया। फिर अब क्योंकि ये ब्रैकेट इसके मल्टीप्लाई में, तो ये मल्टीप्लाई हमने अंदर कर दिया, इस तरीके से सॉल्व कर लिया। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर एट, अब क्वेश्चन नंबर एट ध्यान दें यहाँ पर ये क्या है, साइन स्क्वायर एक्स है यहाँ पे, कॉस स्क्वायर वाई है यहाँ पे, है ना, सेम थीटा नहीं है, इक्वल टू वन। इसका डेरिवेटिव फाइंड करना है तो चलिए करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, डिग्री में टू, यानी साइन एक्स की डिग्री क्या है टू, साइन स्क्वायर एक्स, तो यहाँ पर एक्स की डिग्री एन का फॉर्मूला लगेगा, फिर साइन एक्स का डेरिवेटिव फाइंड करेंगे, फिर एक्स का डेरिवेटिव, चेन रूल लगेगा यहाँ पर। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, d upon d x of sine x, इस पे स्क्वायर है ना, ठीक है, तो ये तो ये क्या हो जाएगा हमारा साइन स्क्वायर थीटा ही तो है, plus d upon d x of cos y, इस पे भी स्क्वायर लगा है, equal to d upon d x of one, तो ये तो वन है हमारा, तो वन कांस्टेंट है, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा आपका जीरो, लेकिन फिर भी हम सिस्टमेटिक कर रहे हैं तो करेंगे। चलिए तो यहाँ पे वही अभी पिछले क्वेश्चन में किया था कि x की डिग्री n का फॉर्मूला लगेगा, तो ये हो जाएगा एन एक्स, ये पूरा x है हमारा साइन एक्स है ना, एन एक्स, अब x की degree n minus one, n कितना है two minus one, two minus one one तो नहीं लिखेंगे, ठीक है, टू माइनस वन वन ही होगा, डिग्री में वन लिखने का तो कोई मतलब है नहीं, ठीक है। अब साइन एक्स का डेरिवेटिव फाइंड करेंगे इसी के मल्टीप्लाई में, तो d upon d x of sine x, यही तो चेन रूल है हमारा। पहले एक्स की डिग्री एन का फॉर्मूला लगाया साइन एक्स के लिए, तो n x n minus one, फिर साइन एक्स का करेंगे और फिर एक्स का भी करेंगे, ठीक, प्लस अब कॉस वाई, यहाँ पर भी एक्स की डिग्री एन का फॉर्मूला, तो एन एक्स, अब इसमें भी n minus one, two minus one, one ही रहेगा, अगर थ्री माइनस वन होता तो डिग्री में हम टू लगाते, ठीक है। अब कॉस वाई का भी करेंगे तो d upon d x of cos y equal to zero, क्योंकि वन है, कांस्टेंट है, जीरो, ठीक। अब आगे सॉल्व करते हैं तो देखिए टू, ये क्या हो जाएगा आपका two sine x, sine x का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा कॉस एक्स, अब एक्स का भी करेंगे तो d upon d x of x, तो एक्स का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में वन होता है तो इसको हम नहीं लिखेंगे, ठीक है, या फिर लिखा रहने दो, बाद में हटा देंगे क्योंकि हो तो जाएगी वो वैल्यू वन ही, ठीक है। अब देखिए आगे चलते हैं, टू कॉस वाई अपना एज इट इज, अब डेरिवेटिव किसका फाइंड करना है कॉस वाई का, तो कॉस वाई का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा माइनस साइन वाई, फिर वाई का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे d upon d x of y equal to zero. तो ध्यान दें साइन एक्स का डेरिवेटिव फाइंड किया कॉस एक्स, फिर एक्स का भी डेरिवेटिव फाइंड किया, इसी तरीके से जब कॉस वाई का डेरिवेटिव आया माइनस साइन वाई, तो वाई का भी डेरिवेटिव हमने फाइंड किया, यही होता है चेन रूल, ठीक। चलिए आगे सॉल्व करते हैं, तो फिर से देखिए two sine x cos x, तो यहाँ पर फिर से साइन टू थीटा का formula two sine theta cos theta, ये हो जाएगा sine two theta, theta x है, और, अ, d upon d x of x ये तो वन ही हो गया, तो लिखना नहीं है। अब प्लस माइनस ये आ गया minus two sine y cos y, तो देखो यहाँ पर भी फिर से हमारा फॉर्मूला बन गया साइन टू थीटा का, खैर लिखा रहने दीजिए अभी तो, d y upon d x equal to zero, ठीक है। तो ये क्या हो गया अपना साइन टू एक्स माइनस यहाँ पर two sine theta cos theta sine two theta और मल्टीप्लाई में इसके d y upon d x equal to zero. हमको चाहिए d y upon d x की वैल्यू, ये साइन टू एक्स अभी प्लस का उस तरफ जाके माइनस का हो जाएगा, ठीक है। तो minus sine two y d y upon d x equal to minus sine two x, plus का था उस तरफ जाके माइनस का, इस तरफ के माइनस से यहाँ का माइनस हो गया कैंसिल, आगे का सॉल्व यहाँ कर रही हूँ। तो d y upon d x की वैल्यू चाहिए, इसके मल्टीप्लाई में ही उस तरफ जाके डिवाइड में, तो ये आ गया आपका d y upon d x equal to sine two x upon cos, sorry sine two y, ठीक। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर एट। तो दिखने में एकदम कितना छोटा सा है, लेकिन इसके अंदर कई सारी छोटी छोटी चीज़ें जो हैं ये होती हैं, ठीक है। तो आगे जाके धीरे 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 कई सारी चीज़ें हम डायरेक्ट भी करने लग जाएँगे, लेकिन ये सारी छोटी छोटी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर एट। अब हम करेंगे next question, question number nine. Next question, question number nine. तो अब यहाँ पर आपका जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उनका डेरिवेटिव के जो फॉर्मूले हमने देखे थे पिछले वीडियो में, वो यहाँ पर काम आएँगे। देखो यहाँ पर क्या है, y equal to sine square x, but यहाँ पर देखें x की जगह पे एक अलग ही फंक्शन दिया हुआ है। तो फॉर्मूला मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ, d upon d x of sine inverse x क्या होता है हमारा, one upon square root of one minus x square, यही फॉर्मूला होता है। और फिर x का भी डेरिवेटिव फाइंड करते हैं, लेकिन x का x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव हो जाता है वन, इसलिए हम उसको शो नहीं करते, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर x आपका देखिए अलग ही अपने आप में एक फंक्शन है, तो इस पूरे का भी डेरिवेटिव हमको फाइंड करना पड़ेगा। तो ध्यान दें, अब x की जगह पे क्या है आपका, ये पूरा का पूरा देख रहे हैं साइन इनवर्स ये पूरा x। तो चलिए करते हैं। तो सबसे पहले वही d upon d x of y, मतलब d y by d x equal to sine inverse x, तो फॉर्मूला वो लगेगा One upon under root of one minus x है ये पूरा एक्स स्क्वायर, मतलब कि two x upon one plus x square का स्क्वायर। समझ में आ गई बात? समझ में आई बात? One upon under root of one minus x square, x है ये पूरा, यहाँ पे एक्स ये है, वहाँ पे एक्स ये है फॉर्मूले में। समझ में आ गई बात? चलिए अब बस इसको सॉल्व कर लीजिए आप। और एक चीज और यहाँ पर मल्टीप्लाई में आएगा d upon d x of x, तो एक्स क्या है यहाँ पर, ये two x upon one plus x square. समझ में आ गई बात? और जनरली, जनरली यही होता है कि इसी चीज़ को हम भूल जाते हैं और फिर हम बोलते हैं यार हमने सब तो सही करा, फॉर्मूला भी सही लगाया, लेकिन हमारा आंसर तो गलत आ रहा है। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये चीज़ों का बस ध्यान रखना है कि पहले तो साइन इनवर्स एक्स का करो, फिर एक्स का भी डेरिवेटिव फाइंड करो। अब एक्स कुछ भी हो, ये चीज़ आप स्टार्टिंग से ही इस चीज़ की आदत डाल लीजिए, ठीक है, क्लियर। तो अगर एक्स अकेला होगा तो एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में तो वन ही हो जाना है, लेकिन अगर एक्स कुछ और रहा तो उस कंडीशन में अपने को हो जाती है दिक्कत, है ना। चलिए इतनी बात आ गई समझ में। साइन इनवर्स एक्स का formula one upon under root one minus x square d upon d x of x. अब एक्स से ये पूरा क्लियर। चलो तो फॉर्मूला अब मैं हटा दे रही हूँ। अब करते हैं हम इसको आगे सॉल्व। तो सबसे पहले तो, आ, वन अपॉन, अब देखें ये रूट लगा दीजिए, वन माइनस ये जो स्क्वायर है इस पे अलग कर लेते हैं, इस पे अलग कर लेते हैं, तो टू टू जार फोर एक्स स्क्वायर और डिनोमिनेटर में क्या है आपका वन प्लस एक्स स्क्वायर और इसका स्क्वायर अलग कर लिया, ठीक है। स्क्वायर दोनों पे था तो न्यूमरेटर का स्क्वायर अलग, डिनोमिनेटर का अलग, ठीक। और अब इसको सॉल्व भी कर लेते हैं यहीं कहीं मल्टीप्लाई में, तो डेरिवेटिव ऑफ, अब देखो यहाँ पर लगेगा आपका क्वोशेंट रूल, ठीक है। U अपॉन we का अगर हमको डेरिवेटिव फाइंड करना है तो कैसे करते हैं, डिनोमिनेटर का square, denominator derivative of numerator minus numerator derivative of denominator, यही फॉर्मूला होता है, ठीक। तो बस इसी फॉर्मूले का यूज करके इसको हम सॉल्व करेंगे। क्वोशेंट रूल लगेगा, कौन सा रूल, क्वोशेंट रूल, ठीक। तो चलिए लगा देते हैं इसको, तो कर लेंगे बाद में सॉल्व। तो यहाँ क्वोशेंट रूल लगा रहे हैं, तो क्वोशेंट रूल में डिनोमिनेटर का स्क्वायर, तो डिनोमिनेटर का स्क्वायर ये one plus x square denominator, इसका स्क्वायर, फिर डिनोमिनेटर को एज इट इज छोड़ो, डेरिवेटिव ऑफ न्यूमरेटर बीच में minus numerator derivative of denominator, क्लियर? ठीक, लगा दो इसमें ब्रैकेट अलग से ताकि दिक्कत ही ना हो आगे जाके। ठीक, अब देखो, अब इसको सॉल्व करते हैं थोड़ा सा। तो सबसे पहले तो ये क्या है, वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो ये यहाँ आ जाएगा। ठीक, तो चलिए इसको कर लेते हैं, आ, मतलब एलसीएम लेके सॉल्व कर रहे हैं अपन। तो one upon one plus x square का square minus four x square upon one plus x square का स्क्वायर, और ये रूट लगा है अपना। समझ में आ गई बात? ठीक, एलसीएम लेकर सॉल्व कर लिया। अब इसी के मल्टीप्लाई में ये चल रहा है, इसको भी सॉल्व करते ही चलते हैं अपन। तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, अब ये जो वन प्लस एक्स स्क्वायर है ये एज इट इज़ रहेगा, टू एक्स का डेरिवेटिव टू कॉन्स्टेंट है और एक्स का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में वन, तो टू इंटू एक्स का क्या हो जाएगा टू, बीच में minus two x as it is रहने दो, वन प्लस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव तो वन का अलग होगा, एक्स स्क्वायर का अलग होगा, वन का हो जाएगा जीरो क्योंकि कांस्टेंट है, और एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू एक्स। ठीक, क्लियर? चलिए तो अब ठीक है, चलो करते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ देखें आप, अब ये जो स्क्वायर रूट है आपका, तो जो डिनोमिनेटर है इस पर स्क्वायर लगा है, ठीक है, तो इस स्क्वायर से इसका रूट कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ इसके लिए बात कर रही हूँ, या फिर अलग अलग कर ही लेते हैं। ठीक है, तो पहले आप इतना वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए, क्योंकि मैं इसको इसलिए इतना क्लियर करा रही हूँ ताकि आपको एक एक स्टेप क्लियर हो सके। ठीक है, एक स्टेप और कर ही देती हूँ पहले मैं। देखो ये हो गया अपना वन अपॉन, ये जो रूट है ना, इधर और इधर अलग अलग कर रहे हैं अब हम, तो देखो वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर ओपन कर रहे हैं तो a square plus x square का स्क्वायर एक्स की degree four, b square minus two नहीं प्लस टू एक्स स्क्वायर और माइनस फोर एक्स स्क्वायर अपना है ही। डिनोमिनेटर में रूट अलग कर लिया हमने, वन प्लस एक्स स्क्वायर का क्या है स्क्वायर। ठीक है, देखो इसमें हमने स्क्वायर रूट अलग कर लिया और इसका स्क्वायर रूट हमने अलग कर लिया। ठीक, यहाँ पर देखते हैं, सॉल्व करते हैं इसको, तो टू का मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगा तो ये हो जाएगा two plus two x square, बीच में माइनस टू टू ज़ार four x square upon one plus x square का भी स्क्वायर। ठीक, तो पहले आप इतना वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। इक्वल हमारा कहाँ लगा हुआ है, ध्यान दे के करें ना, ये ये ये, ठीक, तो वीडियो को पॉज करके पहले इतना नोट कर लीजिए। ठीक है, अब आगे का जो है वो मैं यहाँ से सॉल्व कर रही हूँ, ये दो स्टेप मैं हटा रही हूँ, नोट आपने कर ही लिया होगा। ठीक, ये भी हटा दूँ, है ना, नोट कर ही लिया होगा। तो जहाँ पर भी आपको लगता है आप वीडियो को पॉज करके और उसको नोट कर लीजिए, ठीक। अब इसका आगे काम यहाँ कर रहे हैं, तो d y upon d x equal to, अब एक चीज़ का आप ध्यान दें, यहाँ पे हम देखें सबसे पहले तो कि इस रूट से इसका ये स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और ये चीज़ कहाँ आ जाएगी, यहाँ पर, क्योंकि वन के डिनोमिनेटर में चल रहा है ये पूरा, तो ये जो वन प्लस एक्स स्क्वायर है ये कहाँ आ जाएगा, वन के मल्टीप्लाई में आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ आ गया वन प्लस एक्स स्क्वायर और डिनोमिनेटर में है अपना स्क्वायर रूट और वन प्लस एक्स की डिग्री फोर और फोर एक्स स्क्वायर में से टू एक्स स्क्वायर माइनस होगा तो ये बचेगा माइनस का टू एक्स स्क्वायर, ठीक, मल्टीप्लाई। यहाँ पर हमने देखा फोर एक्स स्क्वायर में से टू एक्स स्क्वायर माइनस होगा तो बचेगा टू एक्स स्क्वायर अपॉन में क्या है वन प्लस एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक। अब वन प्लस एक्स स्क्वायर से यहाँ का वन प्लस एक्स स्क्वायर एक कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ से ये हो गया कैंसिल। आगे सॉल्व करते हैं तो वन अपॉन, अब देखिए ये फॉर्मूला बन जाएगा आपका वन माइनस एक्स स्क्वायर का, ये वन माइनस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, ठीक, मल्टीप्लाई, इन दोनों में से हमने टू कॉमन ले लिया, ये हो जाएगा one minus x square upon one plus x square. अब यहाँ पे आते हैं वापस से, इस रूट से ये स्क्वायर कैंसिल, अगली स्टेप में क्या हो जाएगा one upon one minus x square, ठीक, और यहाँ पर क्या है अपने मल्टीप्लाई में two one minus x square upon one plus x square, ठीक है, ये हटा देती हूँ अब। अब, अब देखो ये वन माइनस एक्स स्क्वायर से ये one minus x square cancel, क्या बचा two upon one plus x square d y by d x, ठीक, क्लियर, समझ में आ गई बात, है ना। तो यहाँ पर मैंने आपको एक एक स्टेप इसलिए क्लियर करके बताया क्योंकि जब ये स्टेप ही हम नहीं करेंगे, ठीक है, तो आपको चीज़ें क्लियर नहीं होंगी, ठीक है। समझ में आ गई बात क्लियरली कि भाई कहाँ पर क्या-क्या चीज़ें हुई, ठीक। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट, ये आ गया आपका आंसर।
Two upon one plus x square. तो क्वेश्चन नंबर नाइन को सॉल्व करने का एक तरीका हमने देखा, ठीक है, और आपने देखा कि थोड़ा सा लेंदी ही जा रहा था ये तरीका, लेकिन अब अगर कुछ छोटी-छोटी चीज़ों को हम यहाँ पर देख सकते हैं तो हम इसी क्वेश्चन को बहुत ही आसानी के साथ कर सकते हैं। कैसे? तो सबसे पहले आप एक चीज यहाँ पर देखें, ये क्या है, y equal to sine inverse two x upon one plus x square. तो अभी हमने इस क्वेश्चन को कैसे किया, सबसे पहले साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला लगाया, फिर एक्स का डेरिवेटिव फाइंड किया, तो ये लेंदी जाएगा ही जाएगा। लेकिन यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, देखो ये जो x है, इस x को अगर हम टेन थीटा से रिप्लेस कर दें तो ये क्या हो जाएगा, two tan theta upon one plus tan square theta. और ये किसका फॉर्मूला होता है, साइन टू थीटा का। बस यहाँ से हमारा काम बहुत ही आसान हो जाएगा और इस फंक्शन का डेरिवेटिव बड़ी ही आसानी के साथ हम फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो ये दूसरा तरीका है। पहला तरीका जो हमारे दिमाग में जल्दी से आ जाता है और एक तरीका ये है हमारा, ठीक है। तो कोशिश हम यही करें कि इसी तरीके से कर लें। तो सबसे पहले हमने क्या किया कि लेट x इक्वल टू हमने पुटअप कर दिया इसकी जगह पे टेन थीटा, ठीक है। तो यहाँ से थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स एक्स, क्योंकि सीधी सी बात है कि अगर x को हम टेन थीटा से रिप्लेस कर रहे हैं तो थीटा को वापस से हमको x के फॉर्म में लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर हमने लिखा y equal to sine inverse two x की जगह पे क्या पुटअप कर रहे हैं हम, tan theta upon one plus tan square theta. <clears throat> तो बस ये जो छोटी-छोटी चीजें हैं ये अगर हम देख लें कि अगर यहाँ पर हम x की जगह पे अगर ये पुटअप कर देते हैं तो ये फॉर्मूला बन जाएगा और ये बड़ा ही आसान हो जाएगा, ठीक है। तो ये किसका फॉर्मूला है हमारा, हमने पढ़ा है, ये है साइन टू थीटा का फॉर्मूला, क्योंकि यहाँ साइन है तो इसको भी साइन के फॉर्म में ही लिखने की कोशिश करें हम, ठीक है। तो ये फॉर्मूला डायरेक्ट होता है साइन टू थीटा का। तो यहाँ पर हमने लिखा साइन इनवर्स, अभी हम डेरिवेटिव फाइंड ही नहीं कर रहे हैं, अभी सिर्फ और सिर्फ जो हमारा फंक्शन है उसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर रहे हैं। ये फॉर्मूला हो गया हमारा साइन टू थीटा का, ठीक है। अब जैसा कि हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी Chapter 2 में कि यहाँ साइन इनवर्स है और यहाँ साइन है, ये ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ सिर्फ क्या बचेगा, टू थीटा, ठीक है। अब थीटा को वापस से हम क्या लिख देंगे, टेन इनवर्स एक्स, तो y equal to two as it is, ये हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स। तो अब आप देखें आपका फंक्शन था ये और ये क्या बन गया ये, तो अब इस फंक्शन का डेरिवेटिव फाइंड कर देंगे। तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमारे फंक्शन को हमने सिंप्लीफाई किया, सिंप्लीफाई हो गया, ज्यादा छोटा हो गया, तो हम डायरेक्ट यहाँ पर फॉर्मूला लगा देंगे। तो अब हम डेरिवेटिव फाइंड करेंगे with respect to x both side, ठीक है। तो d upon d x of y equal to d upon d x of two टेन इनवर्स एक्स, ठीक, क्लियर। तो यहाँ पर ये हो गया आपका d y upon d x, two हमारा कांस्टेंट है, रहने दीजिए। टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव का क्या फॉर्मूला होता है, one upon one plus x square, तो ये हो गया two upon one plus x square, ये हो गया d y upon d x. समझ में आ गई बात? तो देखिए ये कितना आसान हो गया। बस यहाँ पर आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है और बस ये देखना है कि यहाँ पर कोई फॉर्मूला बन रहा है कि एक्स को रिप्लेस करके, बस, ठीक है। तो हालांकि आपकी चॉइस है, जो पहला तरीका आप वैसे भी कर सकते हैं, चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये जो कैलकुलेशन है बड़ी आसानी के साथ हो गई। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपको एक्स्ट्रा क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। एक्स की जगह पे हम टेन थीटा पुटअप कर देते हैं तो ये फॉर्मूला बन जाएगा हमारा साइन टू थीटा का, ठीक, क्लियर। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, दोनों तरीके से हमने देख लिया। तो इसको नोट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में बस हम इतना ही करेंगे। हमारे नौ क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, अभी इसी एक्सरसाइज के हमारे छः क्वेश्चन और बचे हुए हैं। सो आई होप कि आज की क्लास में हमने जो क्वेश्चन किए हैं वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे, वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।